चलिए भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है ओप्शन A मुंबई, B कोलकाता, C दिल्ली, ओप्शन D मदरास आपका सैंसर हो जाएगा ओप्शन A मुंबई सवाल नम्बर दो भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है दोस्तों आपका सैंसर हो जाएगा ओप्शन C राज्यस्तान भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है राज्यस्तान राज्यस्तान छेत्रपल की दरश्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य है सवाल नमबर तीन है आपका भारत में कुल कितने राज्जे हैं ऑप्शन A 28, B 30, ऑप्शन C 36, ऑप्शन D 15 बताईए आपका सेंसर हो जाएगा ऑप्शन A 28 भारत में कुल वरतमान में, वरतमान में कुल 28 राज्जे हैं पहले कितने थे, पहले 28 थे, फिर गुंतिस हुए, जब जम्बो कश्मीर और लदाक केंदर सासित प्रदिस बने, उसके पहले जब जम्बो कश्मिर से धारा 370 हटी तब भारत के कुल कितने राज़े हो गए थे जम्बो कश्मिर और लद्दा मिलाकर 29 राज़े हो गए थे अब वर्तमान में कितने हैं 28 राज़े है उसके बाद सवाल नंबर चार भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है अपका साइज जवाब हो जाएगा भारत की सबसे लंबी नदी और पवित्र नदी कौन सी है गंगा नदी दोस्तों गंगा नदी का मैंने वीडियो बनाया है और गंगा नदी के बारे में मैंने 4-5 वीडियो बनाया है उनमें पूरी complete प्रोसेस मैंने बताई है तो सब्सक्राइब कर लें और उन सारे वीडियो को आप देख लें बहुत ये अच्छी तरीके से मैंने समझाया है और सवाल नमर पांच है हमारा भारत की सबसे चोड़ी नदी कौन सी है आपका सही जवाब हो जाएगा अप्शन C ब्रह्मपुत्र अगर बात की जाए लंबी नदी की भारत की सबसे बड़ी लंबी नदी कौन सी है तो वो है गंगा नदी और अगर बात की जाए की सबसे चोड़ी नदी कौन सी है तो चोड़ी में कौन सी बजाएगी ब्रह्मपुत्र नदी ठीक है उसके बाद सवाल नमब 6 भारत की सबसे उंची मिनार कुन सी है सवाल काफी important है एक्जाम में पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है option A 4 मिनार, B कुतुब मिनार, option C सहिद मिनार आपका सही जवाब हो जाएगा option B कुतुब मिनार आपका अगला सवाल भारत का सबसे लंबा बान कौन सा है option A बांखडा बान, B इंद्रसागर बान, C हिरागुण बान, D नागारजुन सागर बान तो आपका सही जवाब हो जाएगा हिरागुण बान आपका अगला सवाल है भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है सही जवाब हो जाएगा उसके बाद अगला सवाल है भारत की सबसे उंची मुर्ती कौन सी है? काफी इंपोर्टेंट कोशन है अप्शन A हर मंदिर साहिब B हमपी C स्टेच्व आफ यूनिटी D गौमतेश्वर आपका सही जवाब हो जाएगा अप्शन C स्टेच्व आफ यूनिटी कहाँ पर हैं? गुजरात में हैं और किस नदी के किनारे हैं तो नर्मदर नदी के किनारे हैं हलांकि थोड़ी दूर है लेकिन नर्मदर नदी के किनारे हैं इस्टेच्व आफ यूनिटी भारत की सबसे उची मूर्ती हैं उसके बाद अगला सवाल है दसवा भारत में प्रतम महिला विसुए ध्याले का विसापित होआ ओप्शन A 1917, B 1915, C 1916, D 1925 सबसे जवाब हो जाएगा हमारा option C 1916 सबसे बाद भारत का प्रतम महिला विसुए ध्याले काहां इस्तापित होआ था option A दिल्ली, B कोलकाता, C मुंबई, D बेंगलोरू हमारा सबसे जवाब हो जाएगा option C, मुंबई उसके बाद अगला सवाल है माउंट एरिष्टो पर चड़ने वाली पहली भारती महिला कौन थी यह आप सबी को पता होना चीए आपके नूलेच के लिए काफी important चीज़े हैं सारी option A, कलपना चावला option B, रजिया सुल्तान option C, बचंदरी पाल option D, सुचेता करपलानी पहले हम इन सावी के बारे में देख लेते हैं चली, आपका सेंसर हो जाएगा बचंदरी पाल माउंट एरिष्टो पर चड़ने वाली पहली भारती महिला कौन थी बचंदरी पाल option A क्या है, कलपना चावला कलपना चावला कौन थी पहली भारत के पहली महिला अंतरिक शिहात्री कलपना चावला थी option B क्या है, रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला मुगल शाशी का कौन थी पहली मुगल शाशी का रजिया सुल्तान बचंदरी पाल माउंट रिष्ट पचणने वाली पहली भारती महिला जी option D क्या है सूचेता करपलानी सूचेता करपलानी कौन थी भारत की पहली महिला मुख्य मंत्री ये MPPSC, UPSC और ऐसी जो भी सरकारी गवर्णमेंट जोब होती उनमें ये question सा पूछा जाता है भारत की पहली महिला मुख्य मंत्री कौन थी? सूचेता करपलानी और की सराज्जी की बनी थी? उत्तरप्रदेश राज्जी की ठीक है? ये आपको याद रखना है उसके बाद आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है भारत की प्रथम महिला IPS कौन थी? आप सब भी जानते ही होंगे इसका सेंसर हो जाएगा ओप्शन B कीरन बेदी भारत की पहली महिला IPS कीरन बेदी थी अपका अगला सवाल हो जाएगा भारत की पहली महिला राज्जेपल कौन थी? ओप्शन A सरोजनी नाइडू B सुस्मिसासेन C प्रतिवापाटिल D ममताबेनर जी सही जवाब हो जाएगा ओप्शन A सरोजनी नाइडू सरोजनी नाइडू भारत की पहली महिला राज्जेपल थी ठीके? अभी वर्तमान में 2023 में जो राष्टेपती बनी है द्रोपती मुर्मूजी भारत की नई राष्टेपती बनी है पहले क्या थी ये? राज्जेपाल ही थी ठीके? कब बनी है? द्रोपती मुर्मूजी राष्टेपती 2023 में उसके बाद अगला सवाल हमारा और आज का आखरी सवाल है भारत में प्रतम महिला प्रधान मंत्री कौन बनी थी? आप सभी जानते ही होंगे उप्शने प्रधिवबाटेल B.M. फातिमा B. C. इंद्रा गांधी D. अन्य सई जवाब हो जाएगा हमारा इंद्रा गांधी उप्शन C. इंद्रा गांधी बारत के पहली महिला प्रधान मंत्री कौन थी? इंद्रा गांधी इंद्रा गांधी जी की पिता जी गन्नम क्या था? जवालाल नहरू ठीके? और इंद्रा गांधी जी कौन थी? राहूल गांधी की दादी जी और राजीव गांधी की माता जी ठीके? तो दूस्तों ये थे आज के हमारे कुछ important GK के सवाल ऐसे ही नए नए अपडेट नए नए वीडियो के अपडेट पाने के लिए study point situation से जोड जाए आप चैनल को subscribe कर ले चैनल वीडियो के नीचे लाल कलर का subscribe बटन है उसको आप दबाए और उसके पास ये गंटी लगी हुई उसको भी दवा देता कि आपको हर नए नए वीडियो की जानकारी मिलती रहें आपको धन्यवाद